गुद मोरिंग 12th क्लास बच्चे आज तोपिखन डिसकस करेंगे देट इस EMI युनिट है बच्चे आलग से हम हेडिंग डालो EMI Electromagnetic Induction बहुत इंपोर्टेंट चैप्टर है बेटा Electromagnetic Induction चैप्टर नमबर 5 NCRT में युनिट नमबर 4 Electromagnetic Induction बेटा Electromagnetic Induction में सबसे पहले हम क्या क्या चीजे डिसकस करेंगे देखो बेटा सबसे पहले सी की Definition लिखते है कि What is Electromagnetic Induction बेटा क्या होता है इसी के surrounding में इसी के जो जो इसकी Definition में आएगा वो सारी चीजे हम इस उनिट में डिसकस करेंगे दो देखो Electromagnetic Induction देखो बेटा देखो इस फिनोमेना इस फिनोमेना इन वीच इन वीच चेंजी चेंज इन अगनेटिक फ्लक्स अभी बता हूँगा क्या होती है अगनेटिक फ्लक्स इस जिजए फिनोमेना इन विच अगनेटिक फ्लक्स प्रेद्योश ए इंजूर्ट इन इस्ट Induced EMF is called Electromagnetic Induction, बेटा, तो it is a phenomena in which change in magnetic flux produced induced current और induced EMF, बेटा, सारी चीजे बताऊँगा, क्या होती है इचीजे, बेटा, तो सब से पहले बात करते, बेटा आप लोग उन इलेक्रिक फ्लक्स हमने पड़ा था गोज ठोरम में यादे चार्ज इन क्लोज किया था फाइज इक्वल टू क्यू बाइफसलन नौट बेटा वैसा ही मेगनेटिक फ्लक्स भी है एक बाइफसलन से लिखें लिखते हैं चलो नौबर ओफ मेगनेटिक लाइस नौबर ओफ मेगनेटिक फ्लक्स विल्ड लाइस पासिंग थरो पासिंग थरो एक गिवन एरिया अलोंग दा नॉर्मल वेटा अलोंग दा नॉर्मल ये बहुत इंपोर्टेंट बात है वेटा कि नंबर ओफ मेगनेटिक लाइन्स पासिंग थरो एक गिवन एरिया एलोंग दा नॉर्मल इस कॉल्ड मेगनेटिक फ्लक्स बेटा इस कॉल्ड मेगनेटिक फ्लक्स बेटा तो सुनना क्या होता है बिटा आप लोगों ने एक मेगनेट अवेशा आप magnetic लेते हूं North Pole South Pole पड़ा है हमने हमने पता magnetic की कुछ line है होती है जो नोर्ट तो साउथ बाहर जाती है अब यह फीड लाइन डाइगराम होता है जिसकी अंदर direction होती है South to North और भाहर होती है North to South outward बछी यह आप लोगों को आप लोगोंने पता है यह मेगनेटिक याइन लाइन होती है अगर मैं कोई भी उनित ऐरिया बना लेता हूँ इसके अंदर से तो ढ़ेन तो सब्सक्राइब करता और जिस्से मेगनेटिक फ्लक्स याद रखना यहां पर यहां भी के लिए बना लेता हूँ यहां पे भी मेगनेटिक लाइन्स जो पास हो रही है वो क्या बोले जाती है लेकिन कंडिशन ही होने चाहिए कि मेगनेटिक लाइन्स जिस डारेक्षिन में जारी है ना नॉर्मल भी उसी डारेक्षिन होना ची उस एरिया का अगर आपको लगे ना कि सर मेगनेटिक लाइन्स हो है यहां मेगनेटिक लाइन्स है यहां मेगनेटिक लाइन्स है यहां मेगनेटिक लाइन्स है यहां मेगनेटिक लाइन्स ऐसे जार हो गया हमें पता चला नहीं यह तो कुछ सब्लों यह किया एक बित घृत्तथ मॉर्स आंगल पर उसको में घृत्र द्रकशन में सब्सक्राइब नॉर्मल नोर्मल नोर्मल में करते, ये लोर्मल ही पर पूलantis है , कंट करनी ओ अब आगये बढ़ते हैं, ठीटा ओ इसके यूनित लिखलो यूनित दू SI unit है वेबर and CGS unit Maxwell and CGS unit Maxwell होती है यह आप लोग याद रखोगे इसको it is a symbol जो होता है उसका it is denoted by 5B यह इसिंबल होता है बेटा magnetic flux का formula लिखेलो बेटा magnetic flux का formula होता है that is equal to integration of क्योंकि total number निकालना है ना to integration of Bds cos theta सारी चीज़े समझाता हूं बेटा यह formula हता magnetic flux total number of magnetic lines निकाल देखा किसी area के अंदर से B होता है कितना field strength magnetic field है strength बेटा जो निकालते हो किसी point पे bio savert लोग को यूज करके MPS circuit लोग को यूज करके B की value निकालते आई है बेटा तो वो B होता magnetic field है strength बेटा तो लिखो चीज़े रब कर रहा हूं में B क्या है B है magnetic field strength बेटा B है magnetic field strength बेटा magnetic field strength DS है area from which magnetic lines move बेटा Maggines के अंदर से move करवान है वो area कि इतना है बेटा magnetic lines move smooth बेटा थिट्टा जो होता है angle between magnetic field strength जो आप लोग पढ़ चुकियो direction बेटा magnetic field strength and right, maximal right and thumb rule जो बता है B की direction angle between magnetic field strength and area vector बेटा area का जो normal उसके बीच का angle थिटा यह बहुत important चीज़े है बेटा flux का formula BDS cos theta ds होता है वो area जिसके अंदर से magnetic flux lines pass करती है वो number देखेंगे तो 5 is equal to BDS cos theta ds small area है ना तो यह बात आप है अब बेटा magnetic flux maximum कपास होंगी माल्या बेटा एक surface है इसका normal area का normal perpendicular magnetic field इदर line ऐसे निकल दर यह बेटा इस direction में यह भी तो बेटा यह magnetic field lines जो है ना normal के along क्या करवानी पड़ेंगी rotate करवानी पड़ेंगी मतलब इसका component देखना पड़ेगा इस direction में कितना आएगा जैसे angle theta है तो इस direction में क्या आएगा B cos theta ना तो B cos theta की जो direction होगी ना यह इस direction में अब यह magnetic flux बोली जाएंगी बेटा magnetic flux इस direction में यह magnetic flux तब बोली जाती है जब along the normal वो निकलती है किसी है given area के अंदर से तो यह इस direction में rotate करवाना है पड़ेगा कोई component आएगा इस direction इक अंदर तो सुनो बेटा अब क्या है flux maximum का pass होगी maximum flux बेटा जब B किस direction में आ जाए normal की direction में theta 0 degree बन जाए बेटा क्योंकि along the normal है ना तो इसका आमलों theta is equal to 0 degree बन जाए तो 0 theta होगा तो flux का formula क्या बनेगा magnetic flux maximum का B cos 0 1 होता है ना तो इसका आनो यह integration magnetic flux pass करने का formula होता है कि बेटा अगर magnetic field strength and area vector दोनों आपस में parallel हैं तो उसके अंदर से magnetic flux maximum pass होगी यारी कि lines maximum pass होगी लेकिन इस case में magnetic lines maximum pass है नहीं होगी बेटा कुछ angle के उपर है तो इसका मतलब आगे बढ़ते हैं बेटा अगर मैंने कहा कि minimum flux का pass होगी minimum theta 90 degree cos 90 0 होता है ना तो 5 में 0 बेटा मतलब ऐसी situation बन जाए आप लोग देख सकते हो area vector उपर हो बेटा माल लिया magnetic flux दर जा रही हो मतलब इस direction में line है निकल रही हो तो theta कितने degree 90 तो यह कि भी line pass नहीं होगी बेटा ही area के अंदर से तो यह बात आप लोग याद रखोगे कि किस direction में कैसे magnetic field lines कितना angle होना चीए बेटा तो देखो magnetic flux change होती है तभी क्या होता है बता हो तभी induced EMF या induced current produce होता है बेटा देखना ज्यान से सारी चीज़े सिखा होगा induced current और induced EMF का produce होगी जब magnetic flux change होगी magnetic flux change होगी यह flux बेटा बेडियस कोस्तिटा तो यह जर्णल formula तो यह होता है ना phi का phi is equal to bds cost सिटा तो देखो बेटा अगर flux change करनी है तो आपको तीन चीज़े याद रखनी पड़ेगी जिन पर flux depend करती है magnetic field strength area from which magnetic lines moves या angle between magnetic field strength and area vector बेटा तो लिखो कौन-कौन से factor हैं जो flux को बदल सकते हैं उन्हे factor को हम एक बाद दिसकस कर रहे हैं बेटा ये चीज़े दुबारा दुबारा लिखता हूं में factor at which factor at which change in magnetic flux depends factor at which change in magnetic flux depends depends फास्ट क्या है बताओ देखो फलक्सा फर्मूला लिखे लो इंटेग्रेशन BDS small area cos theta देखो बेटा फास्ट इस क्या है अगर theta अगर theta बेटा फास्ट इफ बी बदल जाए बेटा magnetic strength will change बेटा फास्ट तो भी flux change होंगी बेटा B बदलेगा तो flux बदलेगी बेटा समझवाई बात बेटा दूसी चीज़ देखो दूसी चीज़ क्या है बताओ सेकेंड है बेटा अगर ds बदल जाए अगर area of area of magnetic flux area of surface will change that यह लिखलो बेटा surface will change ठीक है बेटा ds बदल जाए small area shrink हो जाए elongate हो जाए जो भी है बेटा वह आप लोग depend करें area कितना लेते हो आप उसको अचानक से क्या करते है तो shrink करते हो वह ऐसी catch करें तो उसको तो उसके अंदर से line की strength क्या होगी decrease ये increase बेटा आप भी depend करता है shrink करते हो एलोंगेट करते हो तो third factor है बेटा ये factor बेटा angle between angle between d and area vector बेटा area vector बेटा area vector angle between d and area vector बेटा तो भी magnetic flux बदल सकती है low way हमें ये पता चल गया कि induced EMF कैसे produce की जा सकते हैं इसे एक factor बदल दो बेटा flux बदल जाएंगी ना current आ जाएगा मतलब induced EMF आ जाएगी अब induced EMF क्या होती है वो सारी है के detail topic जो में बताऊंगा आपको तो flux को बदलने के 3 भी हो सकते हैं angle बदल दो area को कम जादा कर दो या magnetic strength को change कर दो flux बदल जाएंगी किस area के अंदर से pass होने वाली lines के number बदल जाएगा बेटा कम जादा हो जाएंगी वो और वही किसका reason बनती है induced current या induced EMF का बेटा ये बात आप याद रखो अब आगे बढ़ते हैं बेटा सुनना जाएंसे अगर मैं को हूँ की भई देखो ये सारी बाते हैं एक scientist ता फेराडे बेटा फेराडे ने क्या बताया उसने flux के बदलने के साथ EMF का एक रिलेशन बताया induced EMF का बेटा फेराडे law of electromagnetic induction बेटा सुनना फेराडे ने क्या बताया फर्स्ट दो लो दिए बेटा फेराडे ने यही बताया flux के बदलने से EMF क्या करती है वो सारी चीज़ेदें तो फर्स्ट देखो बेटा फर्स्ट उसने जो फेराडे फोर्स्ट लो फेराडे फोस्ट है सुसने direct definition इसन लिफ दी बिटा उसने क्या लिखका उसने का लिखो चेंज इन मेगनेटिक फ्लक्स चेंज इन मेगनेटिक फ्लक्स इन ए क्लोजड लूब प्रोड्यूस ए इंडूस्ट एमफ इमफ और इंडूस्ट करेंट बिटा देखना बिटा यह सारी चीज़ें आगे आएंगी इंडूस्ट करेंगी मरलाब उसने जो लिख्टो मेगनेटिक इंडक्सर की डेफिनेशन थे नो अपने नाम से बना लिख फ्राडे फर्ष्ट लूब चेंच इन मेगनेटिक फ़लक्स इन खोलजूस्ट إبداءﷺ999 वह चेंज हो जाएं तीर फैक्टर चेंज में से एक भी फैक्टर हो जाएं तो वह बदलेंगी वह फैक्ट्स तो सेकंड स्टेटमेट का फिराड़े की फिराडे सैंके ब्लों सेकंड ब्लों ब्लों उसने का उसने definition मना दे वेटा क्योंक उसने लगी relation क्या है यानि कि flux का बदलना E के एकवल होता है इंडूस Tm of flux कितनी चेंज हुए इनके साथ rate of change of magnetic flux E के एकवल होता है rate of change of magnetic flux is equal to induced Tm of beta तो ये statement आपको याद नहीं चिए एन होता है कोईल के टन्स कितने उस एरिया ने जिसके अंदर flux चेंज हो रही है उसके टन्स कितने बेटा ये होता है number of tons of coil बेटा ये इसकी statement भी आप note कर लेना बेटा number of tons of coil तो induced Tm of is equal to rate of change of magnetic flux बेटा ये definition लिख लेना साथ में अब is equal to minus Nd5y dt negative sign क्या दिखाता है negative sign दिखाता है negative sign दिखाता है negative sign show that induced Tm of oppose induced Tm, ये बहुत interesting बात है बेटा oppose the change in क्या change करता है बताओ oppose the change in magnetic flux बेटा याद रखना first law तो कहता है magnetic flux change जब होंगी तो EMF पैदा होगा second statement कहता है कि जब EMF पैदा हो जाएगी तो वो further flux change को oppose करती है मतलब दोबारा से उसको change होने से रोकती है क्यों change हो रही है तो इसलिए minus sign लगा दिया देखो बिटा ये अपनी बात में contradiction first statement कि flux change करने से EMF प्रडूस होती है second है EMF प्रडूस होती है ना वो flux change को oppose करती है माइनस का माइनस का माइनस दिफाइब डीटी तो एन अपता है number of turns कितने है कोईल के जिसमें अंदर से flux change हो रही है अगर one है तो one put करोगे माइनस दिफाइब डीटी आ जाएगा तो यह सारी बाते second law ने बताई बेटा कि E is equal to यह formula यह होता है निकालने का उसने formula दिया फर्स ने only statement दी थी बेटा तो दोनों आपको याद रखने पड़ेगे अब EMF क्या होती है एक voltage क्या होती है एक voltage एक artificial voltage बदा अपनिया आप और वो voltage की direction भी होती क्योंकि अगर EMF है तो positive negative terminal तो मिलेंगे इसकामलब direction को न बताएगा lens low तो lens low बेटा लोको direction of induced EMF यह यह देलिक लो बेटा है lines कि direction of induced EMF is defined by lens low बेटा भी lens low को discuss करेंगे next लोको बेटा लोको बेटा अगर the direction of induced EMF direction of induced EMF defined by lens low ये next lecture में discuss करेंगे ठीक है बेटा ये direction जो induced EMF की को न बताएगा lens low अब देखो EMF तो produce कर दी फेराडे ने बता दिया अब उसकी direction को न बताएगा lens low बेटा clear है thank you so much